2013 में गैस सिलेंडर की कीमत लगभग साढ़े तीन सौ, चार सौ रुपये के आसपास थी, यानी कि लगभग चार सौ रुपये में गैस सिलेंडर मिल जाता था। उसके बाद दोस्तों मोदी सरकार आई और सरकार ने gas subsidy देनी स्टार्ट कर दी, यानी कि अब आपको पूरी कीमत देनी है सिलेंडर की और जो भी सब्सिडी, जो भी छूट होगी वो सीधी आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर होगी। तो 2015-16 की बात करेंगे, लगभग ढाई सौ से लेकर तीन सौ रुपये की सब्सिडी आसानी से मिल जाती थी। पर धीरे धीरे दोस्तों अगर अभी की बात करेंगे, 2022-23 की बात करेंगे, तो आपने देखा होगा गैस सिलेंडर पर जो आपको सब्सिडी मिलती है वो नाम मात्र की मिलती है, यानी कि 18 से लेकर 20 रुपए के आसपास आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर होते हैं। ऐसे में हर एक राज्य में दोस्तों गैस सिलेंडर की कीमत में थोड़ा सा अंतर होता है, 10-5 रुपए का अंतर रहता है। तो कहीं पर सब्सिडी 18-20 रुपये हो सकती है, कहीं पर 20-22 या 25 रुपये हो सकती है, इतना अंतर होता है। तो ऐसे में दोस्तों भारत सरकार ने एक बहुत ही शानदार डिसीजन लिया है। अब जो आप गैस यूज करते हैं उस पर आपको दो सौ रुपये से लेकर चार सौ रुपये की सब्सिडी मिलेगी। अब किन लोगों को दो सौ रुपये की मिलेगी, किन लोगों की चार सौ रुपये की मिलेगी, वो पूरी डिटेल दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। सबसे पहले दोस्तों आप यहां पर देख सकते हो, सरकार ने 29 अगस्त 2023 को शाम को घरेलू गैस सिलेंडर की कीमत में दो सौ रुपये की कटौती की है, यानी कि दो सौ रुपये की जो है अब आपको छूट मिलेगी। इसके साथ साथ 30 अगस्त को नई दरें लागू हो चुकी हैं। अगर आपने मोदी सरकार की स्कीम जिसका नाम था उज्ज्वला योजना, इस स्कीम के तहत अगर आपने सिलेंडर खरीदा था तो आपको अब जो है दोस्तों चार सौ रुपये का फायदा होगा, यानी कि दो सौ रुपये का फायदा पहले से चल रहा था इस सिलेंडर पर, दो सौ रुपये का जो है अब हो चुका है, टोटल मिलाकर चार सौ रुपये का फायदा यहाँ पर हो चुका है, यानी कि चार सौ रुपये की सीधी सब्सिडी मिलने वाली है। ऐसे में दस करोड़ से ज़्यादा लोग हैं जिनके पास उज्ज्वला योजना है, उनको डायरेक्ट इसका लाभ होगा। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो कि शहर में कितने दाम है, वो भी यहाँ पर देख लें। सबसे पहले बात करेंगे कमर्शियल पर, तो कमर्शियल में भी दोस्तों लगभग दो सौ रुपये के आसपास का जो है डिस्काउंट हुआ है, यानी कि दिल्ली में अगर आप कमर्शियल सिलेंडर खरीद रहे हैं तो लगभग बारह सौ, पंद्रह सौ बाईस रुपये का मिलेगा। कोलकाता में अगर आप कमर्शियल सिलेंडर खरीद रहे हैं तो सोलह सौ छत्तीस रुपये का मिलेगा। मुंबई में कॉमर्शियल सिलेंडर खरीद रहे हैं तो लगभग चौदह सौ बयासी रुपये का मिलेगा। और चेन्नई में अगर आप रहते हैं तो आपको सोलह सौ पचानवे रुपये देने पड़ेंगे। दो सौ रुपये की सब्सिडी हुई है घरेलू गैस पर, तो उसकी कीमत कितनी है? अगर हम दिल्ली की बात करेंगे दोस्तों तो डोमेस्टिक एलपीजी का सिलेंडर नौ सौ तीन रुपये हो चुका है। कोलकाता की बात करेंगे नौ सौ उनतीस रुपये है और मुंबई की बात करेंगे दोस्तों तो नौ सौ दो रुपये और चेन्नई में नौ सौ अट्ठारह रुपये देखने को मिलेगा। ऐसे ही दोस्तों अगर हम बात करेंगे देहरादून की, तो यहाँ पर आप देख सकते हो देहरादून के अंदर अगर चौदह किलो का कोई सिलेंडर है डोमेस्टिक खरीदता है तो नौ सौ अट्ठारह रुपये पचास पैसे देने पड़ेंगे। उन्नीस किलो का कॉमर्शियल सिलेंडर सोलह सौ साठ रुपये का है। पाँच किलो का डोमेस्टिक सिलेंडर डीबीटीएल के तहत जो आता है तीन सौ चौबीस रुपये है और पाँच किलो का नॉन सब्सिडाइज सिलेंडर जो है वो चार सौ चौंसठ रुपये का हो चुका है। तो ये जो दो सौ रुपये का फायदा है, कुछ लोग तो ये मानकर चल रहे हैं कि भाई ये जो है अब चुनाव आ रहा है, चुनाव की वजह से है। तो देखिए चुनाव की वजह से हो या कैसे भी हो, पर लोगों को इसका सीधा फायदा मिलेगा और ये जो सब्सिडी है लंबे समय तक रहे तो ज़्यादा बेटर रहने वाला है। फिलहाल आपके इस पर अपने क्या विचार है दोस्तों, कमेंट्स बॉक्स में जरूर दीजिएगा।